नमस्कार दोस्तो एभी माइन ट्रेनिंग सेंटर के बैनर तले माँ आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम कुछ एफर्मेशन का प्रयोग करेंगे मौर्निंग एफर्मेशन का प्रयोग करेंगे कि हमें सुबह उठते ही कौन सी एफर्मेशन का प्रयोग करना है खास करके OCD, Anxiety, Depression, Phobias, Aggressive जो लोग हैं उनको मौर्निंग में किस तरह की एफर्मेशन का प्रयोग करना है और किस तरीके से करना है और किन शब्दों का यूज करना है यह है आज की इस एफर्मेशन बताऊंगा मैं और इसे यदि आप अपने सैट्यूल में शामिल करके और continue इसका practice करते हो तो बहुत जल्द आप OCD से बाहर निकल जाओगे चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं सरप्रथम हमेशा मैं बोलता हूँ OCD वालों के लिए कि आप अपना time table निश्चित करें तो time table में सबसे पहला काम आप अपने उठने का समय निश्चित करें अगर morning छे साड़े छे लाश्ट आप उठ जाते हो तो आपके लिए काफी अच्छा है और उस समय आप इस affirmation का प्रयोग कर सकते हैं affirmation का प्रयोग आपने इस तरीके से करना है मेरा आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है मैं आज के दिन कुछ नया करने वाला हूँ मैं आज अपने आपको खुश रहने के लिए बहुत अधिक प्रयतन करूंगा और आज की इस सुबह के लिए मैं अपने अवचेतन मन की असीमित बुदिमता वाली शक्ति को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ धन्यवाद धन्यवाद मैं आज के इस दिन को मेरे लिए बहुत ही अच्छा मानता हूँ और आज का दिन सचमुच मेरे लिए अच्छा रहने वाला है मैं अपने आपको खुश रखने के लिए जो भी करूँगा उसके लिए है मेरे अवचेतन मन की असीमित बुदिमता वाली शक्ति आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद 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 दा बैस्ट दा बैस्ट दा बैस्ट रहुल, you are the best आप रहुल के स्थान पर अपने स्वेंग के नाम को यूज करें अपने नाम को यूज करते हुए बोले दा बैस्ट, दा बैस्ट, दा बैस्ट, रहुल, you are the best आप जब भी अपना स्वयम का नाम ले पूरे फील पूरी उर्जा के साथ नाम ले और यदि इस वीडियो को आप मीरर के सामने खड़े होकर सुनते हो और प्रैक्टिस करते हो तो यह काफी अच्छा रहेगा आपके लिए इसका रोजाना आपने प्रैक्टिस करना है यह चार से पांच मिनट का वीडियो है और इसके अंदर जो भी बातें बताई गई है उन्हें आपने प्रैयोग में लाना है और अगले जितने दिन का भी आपने टार्गेट लगा कर रखा हुआ है उसके साथ साथ इस एफर्मिशन का प्रैयोग करते रहें आप OCD से बाहर निकल जाएंगे यदि यह वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद